गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स। और हम लोग जो इतिहास का NCERT में सिक्स टू ट्वेल्व क्लास का अध्ययन कर रहे थे, उसमें क्लास सिक्स का आज कैमा अध्याय है तो ये सातवां अध्याय है। इसमें का अध्ययन करेंगे तो इसमें क्या है, इसमें है नए प्रश्न नए विचार, यानी इसमें मुख्य रूप से क्या पढ़ाई जाएगा, इसमें बौद्ध धर्म, जैन धर्म, संघ और गण, इन सब के बारे में तथा मठ, इन सब के बारे में विशेष रूप से इसका समग्र अध्ययन किया जाएगा। तो शुरू करते हैं। सबसे पहले हमें क्या पढ़ना है, ये तो क्वेश्चन नहीं पढ़ेंगे, आगे बढ़ते हैं। बुद्ध की कहानी, यानी भगवान बुद्ध मतलब सिद्धार्थ। तो शुरू करते हैं। तो बौद्ध धर्म के संस्थापक कौन थे? तो सिद्धार्थ थे, जिन्हें क्या कहा गया, जिन्हें गौतम के नाम से भी जाना जाता है। और उनका जन्म लगभग 2500 वर्ष पूर्व हुआ था। कितना? तो 2500 वर्ष पूर्व हुआ था, यानी 500 ईसा पूर्व मान लीजिए लगभग। यह वह समय था जब लोगों के जीवन में तेजी से परिवर्तन आ रहे थे। जैसा कि हमने पहले पढ़ा, क्या पढ़ा कि महाजनपदों के कुछ राजा इस समय अब क्या हो गए, तो वो बहुत शक्तिशाली हो गए। हजारों साल के बाद फिर से नगर यानी द्वितीय नगर क्रांति आरंभ हो चुकी थी। गांव के जीवन में भी बदलाव आ रहा था, वो आगे देखेंगे। बहुत से विचारक इन परिवर्तनों को समझने का प्रयास कर रहे थे। वे जीवन के सच्चे अर्थों को भी जानना चाह रहे थे। तब क्या होगा, तो क्रांति आएगी। तो क्या हुआ, बुद्ध क्या थे, तो ये क्षत्रिय थे तथा शाक्य, शाक्य नामक एक छोटे से गण से संबंधित थे। क्या इनका गण का नाम था, तो शाक्य थे, क्या क्षत्रिय। और युवावस्था में ही एक ज्ञान की खोज में क्या किया, अपने घर को छोड़ दिए, सुख सुविधा छोड़ दिया। अनेक वर्षों तक क्या किए, भ्रमण किए, अनेक विचारकों से मिलकर चर्चा की, अंततः उनको ज्ञान की प्राप्ति हो गई। और कैसे हुई, तो उन्होंने स्वयं ही अपना रास्ता ढूंढने, स्वयं ही रास्ता ढूंढने का निश्चय किया। कारण किस लिए, तो ज्ञान प्राप्ति के लिए। इसके लिए उन्होंने बोध गया, कहाँ, तो बिहार में है, एक पीपल के नीचे कई दिनों तक तपस्या की। अंततः उन्हें ज्ञान प्राप्त हुआ। इसके बाद वे बुद्ध के रूप में जाने गए। बुद्ध यानी ज्ञानी, यानी वो ज्ञान में पीएचडी कर लिए। और यहाँ से वे वाराणसी यानी ऋषिपत्तनम पहले का नाम था उसका, वाराणसी के लिए के निकट स्थित कहाँ गए, तो सारनाथ गए थे, जहाँ उन्होंने क्या किया, तो पहला उपदेश दिया। क्लियर है। और कुशीनारा में मृत्यु से पहले का शेष जीवन उन्होंने पैदल ही एक स्थान से दूसरे स्थान की यात्रा करने और लोगों की शिक्षा देने में व्यतीत किया। क्लियर है। अब आगे पढ़ते हैं।
बुद्ध ने क्या शिक्षा दी? बुद्ध ने शिक्षा दी कि जीवन कष्टों और दुखों से भरा है और ऐसा हमारी किसकी तो इच्छा और लालसाओं जो हमेशा पूरी नहीं हो सकती है के कारण होता है। आज भी ब्लैक मनी, ब्लैक कालाबाजारी, लूटपाट क्यों मचा है? क्योंकि इच्छा, महत्वाकांक्षा, लालसा, अपेक्षा इतना बढ़ गया है कि कोई मानने को, रुकने को तैयार ही नहीं है। कभी-कभी हम जो चाहते हैं वो हमें प्राप्त, वो प्राप्त कर लेने के बाद भी हम संतुष्ट नहीं होते हैं एवं और अधिक और अथवा अन्य वस्तुओं को पाने की इच्छा करने लगते हैं। बुद्ध ने इस लिप्सा, इस लिप्सा को क्या कहा? ये तृष्णा है, तन्हा, तृष्णा मतलब जो रेगिस्तान में मृग मरीचिका क्या होता है कि जो अलग से जो मृग है उसको अलग से क्या दिखने में लगता है कि वहाँ पर पानी है, वो दौड़ने लगती है कि वहाँ जाएगी तो पानी पिएगी, लेकिन वो नहीं हो तो ये छलावा है, भ्रम है। वही क्या है मानव का, तो ये एक तृष्णा है जो कभी नहीं खत्म होगा, कभी नहीं खत्म होने वाली एक भूख है, माया के रूप में आ जाती है। हमें और पैसा चाहिए, हमें और पैसा चाहिए, कितना चाहिए भाई, इसका कोई लिमिट ही नहीं है। एक गुब्बारा है, उसमें भी हवा कसोगी तो एक ना एक दिन वो फट ही जाएगी। वही बात है। बुद्ध ने शिक्षा दी कि क्या कर दी, देखिए आत्मसंयम यानी अपने मन पर नियंत्रण होना चाहिए, अपनाकर हम ऐसी लालसा से मुक्ति पा सकते हैं। उन्होंने लोगों को क्या कहा, दयालु हो जाओ, मनुष्यों के साथ साथ जानवरों की, जानवरों के जीवन का भी आदर करने की शिक्षा दी। वे मानते थे कि हमारे कर्मों के परिणाम चाहे वे अच्छे हों या बुरे, हमारे वर्तमान जीवन के साथ साथ बाद के जीवन को भी प्रभावित करते हैं। मतलब उनका पुनर्जन्म में विश्वास था। बुद्ध ने अपनी शिक्षा सामान्य लोगों की किस में दी, तो प्राकृत भाषा में दी। उस समय जनरल लोग क्या बोलते थे, तो वो संस्कृत बोलते थे, लेकिन बुद्ध भगवान किस में भाषा दिए, तो आम जनमानस यानी प्राकृत भाषा में अपने ज्ञान लोगों को दिए। इससे सामान्य लोग भी उनके संदेश, संदेश को समझ सके। और बुद्ध ने कहा कि क्या कहा कि लोग किसी शिक्षा को केवल इसलिए नहीं स्वीकार करें कि यह उनका उपदेश है, ऐसा नहीं कहे कि हम कहें तो मानो, नो, बल्कि वे उसे अपने विवेक से मापे, समझे, अपने दिमाग से लगाएं कि उनके लायक है कि नहीं, उनके लिए अच्छा है कि नहीं। और आओ देखें उन्होंने ऐसा किस प्रकार किया, और नीचे देखेंगे ये बहुत बड़ा क्या है, तो एक स्तूप है। कहाँ का स्तूप है, तो ये सारनाथ स्तूप है। क्या है, सारनाथ स्तूप। और इस इमारत को स्तूप के नाम से जाना जाता है। यहीं पर बुद्ध ने अपना सर्वप्रथम उपदेश दिया था। इसी घटना की स्मृति में यहाँ स्तूप का निर्माण किया गया। और कहाँ पढ़ेंगे हम लोग, तो आगे अध्याय बारह में पढ़ेंगे। क्लियर है, आगे बढ़ते हैं।
ये किसा गौतमी की है, यह हमें नहीं पढ़ना है। क्यों? क्योंकि गौतमी एक किसा गौतमी कौन था? एक उसके घर में कोई व्यक्ति मर गया था और वो चाहती थी कि जो उसका बच्चा है वो न मरे, तो उसने कहा भगवान बुद्ध को हो कि आप हमारे बच्चे को ठीक कर दीजिए। तो भगवान बुद्ध ने बोला कि हम तो ठीक कर देंगे, लेकिन उसके लिए एक शर्त है कि हम तुमको एक मुट्ठी तोरी या सरसों कहते हैं कि ऐसे घर से लाओ जहाँ पर कोई नहीं मरा हो, किसी को मृत्यु नहीं हुआ हो। अब तो खुशी हो गई, हर घर जाने लगी, लेकिन दुख की बात है कि ऐसा कोई भी घर नहीं है जहाँ पर उसके माता पिता, चचा, भाई बहन, दादा या कोई न मरा हो। कोई ना कोई तो हर घर में मरता है। इसे क्या साबित होता है कि मौत एक शाश्वत है, एक न एक दिन हर कोई को मौत आनी ही है। बस आगे बढ़ते हैं। अब उपनिषद, उपनिषद देखते हैं। जिस समय बुद्ध उपदेश दे रहे थे उसी समय उससे भी थोड़ा पहले दूसरे अन्य चिंतक भी कठिन प्रश्न प्रश्नों सॉरी प्रश्नों का उत्तर ढूंढने का प्रयास कर रहे थे। उनमें से कुछ मृत्यु के बाद के जीवन के बारे में जानना चाहते थे, जबकि अन्य यज्ञों को ही उपयोगिता के बारे में जानने को उत्सुक थे। इनमें से अधिकांश चिंतकों का यह मानना था कि इस विश्व में कुछ तो ऐसा है जो अस्थायी है और जो मृत्यु के बाद भी बचा रहता है। उन्होंने इसका वर्णन आत्मा, आत्मा तथा ब्रह्म अर्थात या अथवा सार्वभौम आत्मा के रूप में किया है। वे मानते हैं कि अंततः आत्मा और ब्रह्म एक ही है। मतलब क्या हुआ कि अब मानव क्या है, मानव का शरीर है, ये तो मर जाएगा, ये खत्म हो जाए, नाशवर है, लेकिन जो आत्मा है वो नाशवर नहीं है, वो शाश्वत है। वही क्या है, आत्मा है, ब्रह्मा है, ब्रह्मा जी है। और ऐसे कई विचारों का संकलन उपनिषदों में हुआ है। किसमें हुआ है तो उपनिषद है, यानी ये फिलोसफी है, दार्शनिक है। उपनिषद कहाँ तो उप उत्तर वैदिक ग्रंथों का हिस्सा है, मतलब ऋग्वैदिक नहीं, ये बात के हैं। उपनिषद का अर्थ क्या होगा तो गुरु के समीप बैठना, किसका अर्थ है तो उपनिषद, उपनिषद मतलब किसके, तो गुरु के समीप बैठना। इन ग्रंथों में अध्यापकों और विद्यार्थियों के बीच बातचीत का संकलन किया गया है, ये वाद विवाद है। प्रायः ये विचार सामान्य वार्तालाप के रूप में प्रस्तुत किए गए हैं, यानी ये लाइव डिबेट है। और बुद्धिमान बुद्धिमान भिखारी की एक कहानी है, ये किसका लिया गया है, एक देखिए महत्वपूर्ण है, ये वार्तालाप छंदोग्य उपनिषद से लिया गया है और उसमें एक कहानी है, वही बात है जिसमें क्या होगा कि इसमें भी एक बताया जाएगा कि इस हे, इसलिए हे ऋषियों मुझे भोजन न देकर आप उस सार्वभौम आत्मा को भोजन, भिखारी की बात की सच्चाई जानकर ऋषियों ने उसे भोजन दे दिया। मतलब क्या है कि इसमें बताया गया है कि ऋषि ही सर्वश्रेष्ठ नहीं है, अगर हम किसी भिखारी को भी भोजन देते हैं तो वो भी उतना ही लाभकारी है जितना हम किसी ऋषि को भोजन देते हैं। इसका मतलब ये क्या हुआ कि ये उपनिषद क्या थे, ये उचित थे, ये यथार्थ में विश्वास करते थे, ये भौगोलिक समानता पर विश्वास करते थे। जब आगे पढ़ेंगे तो इन सब के बारे में हम लोग विस्तृत चर्चा करेंगे। और इन चर्चाओं में भाग लेने वाले अधिकांशतः क्या थे? पुरुष, ब्राह्मण तथा राजा होते थे। कभी-कभी गार्गी जैसी स्त्री विचारकों का भी उल्लेख मिलता है। किसमें? तो उपनिषद में। विद्वत्ता के लिए प्रसिद्ध गार्गी राज दरबारों में होने वाले वाद विवाद में भाग लिया करती थी। निर्धन व्यक्ति इस तरह के वाद विवाद में बहुत कम ही हिस्सा लेते हैं। जब वाद विवाद होगा, जहाँ खाने के लिए ही नहीं होगा, वाद विवाद क्या करेगा? इस तरह का एक प्रसिद्ध अपवाद सत्यकाम जबाल का है। किसका? सत्यकाम जबाल का। तो सत्यकाम जबाल का नाम उसकी दासी माँ के नाम पर पड़ा है। सत्यकाम के मन में सत्य जानने की तीव्र जिज्ञासा उत्पन्न हुई। गौतम नामक एक ब्राह्मण ने उन्हें अपने विद्यार्थी के रूप में स्वीकार कर लिया। कौन? तो गौतम नामक एक ब्राह्मण ने किसको पढ़ाया? तो सत्यकाम जबाल को पढ़ाया था। और उपनिषदों के कई विचारों का विकास बाद में प्रसिद्ध विचारक इन्होंने किया तो शंकराचार्य के द्वारा किया गया, जो हम लोग कक्षा सात में पढ़ेंगे, बाद में पढ़ेंगे। व्याकरण व्याकरणविद पाणिनि के बारे में, इनके बारे में कुछ देख लेते महत्वपूर्ण है। इस युग में कुछ अन्य विद्वान भी खोज कर रहे थे, मतलब कब की बात कर रहे थे, तो ये उत्तर वैदिक काल की है। उन्हीं प्रसिद्ध विद्वानों में एक कौन से पाणिनि ने संस्कृत भाषा के व्याकरण की रचना की थी। किन्होंने? तो पाणिनि। उन्होंने स्वरों तथा व्यंजनों को एक विशेष क्रम में रखकर उनके आधार पर सूत्रों की रचना की। ये सूत्र बीजगणित के सूत्रों से काफी मिलती जुलते हैं। इसका प्रयोग कर उन्होंने संस्कृत भाषा के प्रयोगों का के नियम लघु सूत्रों यानी लगभग तीन हजार सूत्र बनाए। इन्होंने तो महर्षि पाणिनि ने क्या लिखा? तो इन्होंने संस्कृत के व्याकरण की रचना कर दी। और आगे देखते हैं जैन धर्म के बारे में कुछ देख लेते हैं। आगे तो डिटेल से पढ़ना ही है आगे के अध्याय में। इसी युग में अर्थात लगभग पच्चीस सौ वर्ष पूर्व जैन धर्म के सर्वाधिक महत्वपूर्ण विचारक कौन? तो वर्धमान महावीर ने भी अपने विचारों का प्रसार किया। वह वज्जी संघ के लिच्छवी कुल के थे। तो भगवान बुद्ध क्या थे? तो शाक्य कुल के थे, ये वज्जी संघ के, ये लिच्छवी कुल के थे, और ये भी क्षत्रिय, वो भी क्षत्रिय। इस संघ के विषय में हमने पहले अध्याय छः में पढ़ा है। विगत तीस वर्ष की आयु में उन्होंने अपना घर छोड़ दिया और जंगल में रहने लगे। बारह वर्ष तक उन्होंने कठिन एवं एकाकी जीवन व्यतीत किया। इसके बाद उन्हें ज्ञान प्राप्त हो गया। क्लियर है? उनकी शिक्षा सरल थी। सत्य जानने की इच्छा रखने वाले प्रत्येक स्त्री व पुरुष को अपना घर छोड़ देना चाहिए। मतलब ये तो बहुत कठोर हो गया। अगर आपको ज्ञान चाहिए तो उस स्त्री और पुरुष को क्या हो तो अपना घर छोड़ देना हो। अगर आधुनिक युग में होगा तो कुछ करेगा नहीं करेगा। उन्हें अहिंसा के नियमों का कड़ाई से पालन करना चाहिए। मतलब इसमें क्या हो गया कि अहिंसा के लिए एकदम ये सख्त था ये धर्म।
किसी भी जीव को न तो कष्ट देना चाहिए, न ही उसकी हत्या करनी चाहिए। महावीर का कहना था कि सभी जीव जीना चाहते हैं, सभी के जीवन प्रिय हैं। महावीर ने अपनी शिक्षा प्रकृति में, प्राकृत भाषा में दी है। तो महावीर ने अपनी शिक्षा किसमें दी? तो प्रकृति में। और यही कारण है कि साधारण जन भी उनके तथा उनके अनुयायियों की शिक्षाओं को समझ सके। देश के अलग अलग हिस्सों में प्राकृत के अलग अलग रूप प्रचलित थे। प्रचलन के आधार पर उनके अलग अलग नाम थे। जैसे मगध में बोली जाने वाली क्या थी प्राकृत? तो मगधी कहलाई। और जैन नाम से जाने वाले जाने गए महावीर के अनुयायियों को भोजन के लिए भिक्षा मांग कर सदा जीवन व्यतीत करना पड़ा, यानी बिताना होता था। उन्हें पूरी तरह से कैसे ईमानदार होना था, चोरी नहीं करने की सख्त उन्हें हिदायत थी, उन्हें ब्रह्मचर्य का पालन करना होता है। तो ब्रह्मचर्य किसने जोड़ दिया था? भगवान महावीर ने जोड़ दिया था। पांचवा व्रत था। पुरुषों को वस्त्रों सहित सब कुछ त्याग देना पड़ता था, यानी वो बिना वस्त्र के रहेंगे। जैन का अर्थ क्या होता है? तो जैन जैन शब्द का अर्थ होता है जिन। जिन शब्द से क्या निकला है? जैन, अर्थात विजेता, यानी वो अपनी इंद्रियों पर विजय प्राप्त कर चुका है। और महावीर के लिए किसका प्रयोग हुआ है? तो महावीर के लिए जिन शब्द का प्रयोग हुआ है। और अधिकांश व्यक्तियों के लिए ऐसे कड़े नियमों का पालन करना बहुत कठिन था। फिर भी हजारों व्यक्तियों ने इस नई जीवन शैली को जानने और सीखने के लिए क्या किया? तो अपने घर को छोड़ दिया। कई अपने घरों पर ही रहते और भिक्षु भिक्षुनी भिक्षुनी बने लोगों को क्या करेंगे भाई? तो भोजन प्रदान कर उसकी सहायता करते रहे। मुख्यतः व्यापारियों ने जैन धर्म का समर्थन किया। किसानों के लिए इन नियमों का पालन अत्यंत कठिन था, क्योंकि फसल की रक्षा के लिए उन्हें कीड़े मकोड़ों को मारना पड़ता था। बाद की सदियों में जैन धर्म उत्तर भारत के कई हिस्सों के साथ साथ गुजरात, तमिलनाडु, कर्नाटक में भी फैल गया। महावीर तथा उनके अनुयायियों की शिक्षाएं कई शताब्दियों तक मौखिक रूप में ही रही, लेकिन वर्तमान यानी उपलब्ध जो जैन शिक्षा लगभग पंद्रह सौ वर्ष पूर्व कहाँ तो गुजरात के बलभी नामक स्थान पर लिखी गई है। और संघ क्या होता है? तो <clears throat> संघ जैन और बौद्ध दोनों से संबंधित है, यानी महावीर और बुद्ध दोनों का ही मानना था कि घर का त्याग करने पर ही सच्चे ज्ञान की प्राप्ति हो सकती है। ऐसे लोगों के लिए उन्होंने संघ नामक संगठन बनाया, जहां घर का त्याग करने वाले लोग एक साथ रह सके। संघ में रहने वाले बौद्ध भिक्षुओं के लिए बनाए गए नियम कहाँ तो विनय पिटक नामक ग्रंथ में मिलते हैं। तो संघ में रहने वाले लोगों के लिए जो बौद्ध भिक्षु थे उनका कहाँ मिलेगा हमें वर्णन? तो विनय पिटक में इसका नियम लिखा हुआ है। और विनय पिटक से हमें पता चलता है कि संघ में पुरुषों और स्त्रियों के रहने की अलग अलग व्यवस्था थी, माने अलग अलग छात्रावास में रहेंगे, बॉयज अलग गर्ल्स अलग, सभी व्यक्ति संघ में प्रवेश ले सकते थे। लेकिन संघ में प्रवेश के लिए बच्चों को अपने माता पिता से, यानी आज भी अठारह साल से कम में अगर कोई सेना में नौकरी के लिए जाता है तो अपने गार्जियन से यानी माता पिता से लिखवा कर ले जाना पड़ता है, वही बात है।
दासों को अपने स्वामी से, नहीं गुलाम है उनका जो मालिक कहेगा तब ना वो मुक्त होंगे, नहीं तो वो गुलाम ही रह जाएंगे। राजा के यहाँ काम करने वाले को राजा से यानी एनओसी उनको लेना पड़ेगा, राजा जी हम जाए तो जाए। कर्जदारों को अपने देनदारों से, इनसे भी एनओसी लेना पड़ेगा। जैसे दूसरे बैंक में अगर हम लोन लेने जाते हैं तो बैंक कहता है कि अपने आसपास के और बैंकों से एनओसी लेकर दो, लेकर दो। लेकिन विजय माल्या के समय में भी अगर एनओसी रहता, लिया जाता उनसे भी, तो ऐसी अनुमति ना होती, ऐसी दिक्कत ना होता। लेकिन बात समझने की बात है, एक स्त्री को इसके लिए अपने पति से अनुमति लेनी होती थी। मतलब महिलाओं की स्थिति पुरुषों से कम थी। संघ में प्रवेश लेने वाले स्त्री पुरुष बहुत सादा जीवन जीते थे। वे अपना अधिकांश समय ध्यान करने में बिताते थे। दिन के एक निश्चित समय में वे शहरों तथा गांवों में जाकर भिक्षा मांगते थे। यही कारण है कि उन्हें भिक्षु और भिक्षुनी यानी साधु भिखारू, साधु भिखारी के लिए प्रकृत शब्द है। कौन? तो भिक्षु और भिक्षुनी। वे आम लोगों को शिक्षा देते थे और साथ ही एक दूसरे की सहायता भी करते थे। लेकिन हुआ कि आप किसी तरह की आपसी लड़ाई का निपटारा करने के लिए वे प्रायः बैठकें भी करते थे। मतलब जब जहाँ कुछ आदमी रहेंगे तो झगड़ा होगा ही। तो यही बात है कि ये संघ में रहने वाले इन लोगों में भी आपस में विवाद हो गया। संघ में प्रवेश लेने वाले ब्राह्मण, क्षत्रिय, व्यापारी, मजदूर, नाई, गणिकाय तथा दास शामिल थे। ये लोग शामिल थे भाई। मतलब कि ये सभी के लिए खुला था। क्यों? क्योंकि ये ब्राह्मण विरोध था। ब्राह्मण में वर्ण व्यवस्था थी, लेकिन इन्होंने क्या कर दिया क्षत्रियों ने कि लो सब बराबर हैं। इसमें इनमें से कई लोगों ने बुद्ध की शिक्षाओं के विषय में लिखा। कुछ लोगों ने संघ में अपने जीवन के विषय में सुंदर कविता की रचना की है। पहाड़ी को काट कर बनाई गई ये गुफा नीचे देखेंगे, उसका चित्र है क्या है? यह कार्ले, यानी कार्ले कहाँ है? महाराष्ट्र में है गुफा है। ये क्या है? तो भिक्षु और भिक्षुणियों इन शरण स्थलों में रहकर क्या करेंगे? तो ध्यान अर्जन करते थे। ये कार्ले का पिक्चर है। और विहार क्या होता है? तो जैन तथा बौद्ध धर्म, इससे पहले क्या देखे संघ, अब विहार। जैन तथा बौद्ध भिक्षु पूरे साल एक स्थान से दूसरे स्थान घूमते हुए उपदेश दिया करते थे। केवल वर्षा ऋतु में जब यात्रा कठिन हो जाता था तो वे एक स्थान पर ही निवास करते थे। समय वे अपने अनुयायियों द्वारा उद्यानों में बनवाए गए अस्थायी निवासों में अथवा पहाड़ी क्षेत्रों की प्राकृतिक गुफाओं में रहते थे। उसको क्या कहा गया? विहार यानी आवास। जैसे जैसे समय बीता गया, भिक्षु भिक्षुणियों ने स्वयं तथा उनके समर्थकों ने अधिक अस्थायी शरणास्थलों की आवश्यकता का अनुभव किया। तब कई शरण स्थल बनाए गए जिन्हें विहार कहा गया। आरंभिक विहार कैसे थे? लकड़ी के थे। बाद में इनके निर्माण में ईंटों का प्रयोग हुआ। पश्चिमी भारत में विशेषकर कुछ विहार पहाड़ियों को भी काटकर बना दिए गए। और एक बौद्ध ग्रंथ के बारे में देखते हैं। जिस तरह इसमें क्या लिखा हुआ है, जिस तरह महासागरों में मिलने पर नदियों की अलग अलग पहचान समाप्त हो जाती है। ठीक उसी तरह बुद्ध के अनुयायी जब भिक्षुओं की श्रेणी में प्रवेश करते हैं तो वे अपना वर्ण, श्रेणी और परिवार सब त्याग देते हैं। इसका मतलब क्या हुआ कि बौद्ध धर्म उस समय जो ब्राह्मण धर्म था उसमें जो कट्टरता बढ़ रही थी उसके खिलाफ इसका आविर्भाव हुआ था। यानी ये क्या बोल रहा है कि उसमें नदी क्या है, ये वर्ण व्यवस्था का प्रतीक है, और समुद्र क्या है, तो ये बौद्ध धर्म है, इसमें सब बराबर होगा। क्लियर है। प्रायः किसी धनी व्यापारी, राजा अथवा भूस्वामी द्वारा दान में दी गई भूमि पर विहार का निर्माण होता था। स्थानीय व्यक्ति भिक्षु भिक्षुणियों के लिए भोजन, वस्त्र तथा दवाइयाँ लेकर आते थे, जिसके बदले वे भिक्षु और भिक्षुणी लोगों को शिक्षा देते थे। यानी वही स्थानीय आदमी कुछ लाएगा तो उसको सिखाएंगे, ये लोग उपदेश देते थे। आगे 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 आने वाली शताब्दियों में बौद्ध धर्म उपमहाद्वीप के विभिन्न हिस्सों के साथ साथ बाहरी क्षेत्रों में भी फैल गया, जो लोग आगे देखेंगे। और आश्रम व्यवस्था, तो ये भी देख लेते हैं आश्रम। तो आश्रम जैसे कि बौद्ध में जो संघ था वो, लेकिन ये आश्रम मुख्यतः ब्राह्मण से संबंधित है। जैन और बौद्ध धर्म में जिस समय लोकप्रिय हो रहे थे उसी समय ब्राह्मणों ने आश्रम व्यवस्था का विकास किया। यह आश्रम शब्द का तात्पर्य लोगों द्वारा रहने तथा ध्यान करने के लिए प्रयोग में आने वाले स्थान से नहीं, बल्कि इसका तात्पर्य जीवन के एक चरण से है। ब्रह्मचर्य, गृहस्थ, वानप्रस्थ, संन्यास। ब्रह्मचर्य, गृहस्थ, वानप्रस्थ और तथा संन्यास नामक ये चार आश्रम हैं। और इनकी कल्पना किसमें की गई है? ये भी ब्राह्मणों में की गई है, ये ब्राह्मण धर्म में है। ब्रह्मचर्य के अंतर्गत ब्राह्मण, क्षत्रिय और वैश्य से यह अपेक्षा की जाती थी कि इस चरण के दौरान वे सादा जीवन सादा जीवन बिताएंगे और वेदों का अध्ययन करेंगे। कब? तो ब्रह्मचर्य ये कब होगा? तो ब्रह्मचर्य जीरो से पच्चीस साल ब्रह्मचर्य। गृहस्थ तो ये पच्चीस से पचास साल, तो क्या करेंगे? गृहस्थ, अर्थात इसमें हम शादी करेंगे, ब्याह करेंगे, घर बसाएंगे। उसके बाद वानप्रस्थ, यानी पचास साल के बाद में वो क्या करेंगे? पचास से पचहत्तर अब वो संन्यास बनना करेंगे, लेकिन पहले वो जंगल में जाकर रहेंगे, शिक्षा दीक्षा अर्जित करेंगे, उपदेश देंगे। और पचहत्तर साल जब उनका हो जाएगा तब क्या करेंगे? सब कुछ से संन्यास ले लेंगे और वो क्लियर संन्यासी हो जाएंगे, उनको घर से, गृहस्थ से मोह माया सब खत्म। ब्रह्मचर्य के अंतर्गत ब्राह्मण क्षत्रिय हो गया और गृहस्थ आश्रम के अंतर्गत उन्हें विवाह कर एक गृहस्थ के रूप में रहना होता था। वानप्रस्थ के अंतर्गत उन्हें जंगल में रहकर साधना करनी थी, अंततः उन्हें सब कुछ त्याग कर सन्यासी बन जाना था। अर्थात उस समय कहा गया है कि एक स्वस्थ व्यक्ति कितना तो सौ साल जीता था, आजकल तो कोई ही जीता है। आश्रम व्यवस्था ने लोगों को अपने जीवन का कुछ हिस्सा ध्यान में लगाने पर बल दिया। प्राय स्त्रियों को वेद वेद पढ़ने का की अनुमति नहीं थी, यानी उत्तर वैदिक काल में स्त्रियों की स्थिति अच्छी नहीं थी। उन्हें अपने पतियों द्वारा पालन किए जाने वाले आश्रमों का ही अनुसरण करना होता था।
अब इसी समय दुनिया में भी अन्य जगह कुछ हो रहे हैं, उसके बारे में देख लेते हैं। तो ईरान में, सॉरी एटलस में किसको ढूंढो तो ईरान। ईरान कहाँ है देखिए, मान लीजिए कि अपना भारत है और ये पश्चिम भारत है, ये गुजरात हो गया, राजस्थान है, पंजाब है, कश्मीर है, इससे अटैच है पाकिस्तान है। पाकिस्तान से एक सीमा सटता है इससे ये ईरान है। यहाँ पर अफगानिस्तान है ईरान, तो वही बात करें ईरान, ये भारत के पश्चिम में है। जरथुष्ट्र एक ईरानी पैगंबर थे, कौन तो जरथुष्ट्र। उनकी शिक्षाओं का संकलन कहाँ है तो जेंद अवेस्ता नामक ग्रंथ, किसमें? जेंद अवेस्ता। और जेंद अवेस्ता की भाषा तथा वर्णित रीति रिवाज किससे मिलते हैं तो वेदों की भाषा और रीति रिवाजों से काफी मिलते जुलते हैं। जरथुष्ट्र की मूल शिक्षा का सूत्र क्या था? सदविचार, सदवचन, सदकार्य। और हे ईश्वर, बल, सत्य, प्रधानता एवं सदविचार प्रदान कीजिए जिनके लिए हम शांति बना सकें। ये किसका है? तो जैन अवेस्ता में लिखा गया है। एक हजार से अधिक वर्षों तक जरथुष्ट्रवाद ईरान का एक प्रमुख धर्म रहा, यानी पारसी। बाद के कुछ जरथुष्ट्रवादी ईरान से आकर गुजरात और महाराष्ट्र के तटीय नगरों में बस गए। वे लोग आज के पारसियों के पूर्वज हैं। तो ईरान का पुराना नाम क्या था? पर्सिया। और पारसियों के एक त्यौहार होता है प्रमुख, उसको क्या कहते हैं? तो नौरोज। अब देखते हैं कुछ इसमें क्या क्या शब्द आया है। तृष्णा यानी मोह माया, प्राकृत ये एक भाषा थी कब कि उत्तर वैदिक काल के, जिसमें भगवान बुद्ध और महावीर ने अपने उपदेश दिए हैं। और आत्मा मतलब मानव का शरीर क्या है? नाश्वर है, लेकिन ये आत्मा क्या है? ये ब्रह्म है। मतलब एक विश्वास है कि आदमी पुनर्जन्म क्यों होगा, क्योंकि वो आत्मा तो अस्थाई है, जब आदमी मर जाएगा उसका शरीर, फिर भी तो आत्मा जिंदा है, तो एक नए रूप में आएगी, नए शरीर को लेकर आएगी। तो वही आत्मा का सिद्धांत है। ब्रह्म यानी सब कुछ जानने वाला, सार्वभौम, सब कुछ संपन्न, शक्ति संपन्न क्या है तो ब्रह्म है, सर्वज्ञानी। उपनिषद यानी गुरु के समीप बैठकर, गुरु के समीप बैठकर वाद विवाद किया गया, एक दार्शनिक फिलोसफिकल थॉट है, कौन? तो उपनिषद। और जैन, जैन धर्म है, इसमें चौबीस तीर्थंकर की संकल्पना हुई है, जिसमें चौबीस में कौन थे? तो महावीर थे। और सबसे पहले कौन थे? तो उनका नाम था पार्श्वनाथ। और अहिंसा, तो अहिंसा जैन धर्म और बौद्ध धर्म का एक मुख्य आधार है, कौन? तो अहिंसा। अहिंसा के प्रति जैन अधिक कट्टर हैं बौद्धों से। और भिक्षु, भिक्षु क्या, जिस तरह से हिंदू में मतलब ब्राह्मण में भिखारी होते हैं या साधु होते हैं, उसी तरह जैन और बौद्ध में क्या कहा गया इनको प्राकृत भाषा में तो है भिक्षु। संघ यानी समूह, मतलब मठ में या बिहार में जो भिक्षु भिक्षुनियों का जो समूह रहता था उसको क्या कहा गया? तो वो संघ हो गया। और बिहार, बिहार यानी भिक्षु मतलब भिक्षु भिक्षुनियों को रहने का घर, उसको क्या कहा गया? तो बिहार। बिहार पहले लकड़ी के थे, बल्कि बाद में उसको पहाड़ों में सुरंग बनाकर खोदकर बनाए गए थे। जैसे कार्ले में है, कार्ले का चैत्य अभिलेख बहुत सारे इसके उदाहरण हैं। अशोक ने भी बनवाए थे, दक्षिण में भी अजंता एलोरा की भी गुफा है, उसमें भी इनके बहुत विहार मिलते हैं। और आश्रम, तो आश्रम ब्राह्मण से संबंधित है या जीवन से संबंधित है, रहन सहन से नहीं। इसमें जीवन को सौ वर्ष में बांट दिया गया है, इसमें प्रत्येक पच्चीस वर्ष का एक एक आश्रम है। तो पहला पच्चीस वर्ष ब्रह्मचार्य रहेगा, इसमें सदा जीवन पढ़ाई करेगा, शादी नहीं करेगा। पच्चीस से पचास शादी करेगा, घर बसाएगा। पचास से पचहत्तर वह सदा जीवन व्यतीत करेगा, जंगल में चला जाएगा। और पचहत्तर के बाद वो सब कुछ छोड़कर सन्यासी हो जाएगा। बात खत्म। सही व गलत बताओ, देखते हैं इसमें सही और गलत क्या क्या है। तो बुद्ध ने पशु बलि को बढ़ावा दिया, गलत। ये तो ब्राह्मण के खिलाफ था, ब्राह्मण धर्म के खिलाफ था, तो अहिंसा का ही इसका प्रमुख सिद्धांत था, तो इन्होंने पशु बलि को बढ़ावा नहीं दिया, गलत है। बुद्ध द्वारा प्रथम उपदेश सारनाथ में देने के कारण इस जगह का बहुत महत्व है, हाँ सही है। बुद्ध ने शिक्षा दी कि कर्म का हमारे जीवन पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता है, ये बात गलत है। बुद्ध ने बोध गया में ज्ञान प्राप्त किया, सही है। उपनिषदों के विचारकों का मानना था कि आत्मा और ब्रह्म एक ही, ब्रह्म वास्तव में एक ही है, हाँ सही है। उपनिषद के विचार किन प्रश्नों का उत्तर देते थे? वो जानते थे, उनको एक विचार था कि आत्मा यानी जीवन के बाद भी कुछ है, मानव का शरीर तो नश्वर है, लेकिन हमारा जो आत्मा है, विचार है, ये तो नहीं मरता है, तो उन पर ही वे वाद विवाद किया करते थे। आदमी बूढ़ा क्यों होता है, आदमी मर क्यों जाता है? महावीर की प्रमुख शिक्षा क्या है? तो महावीर ने क्या कहा था कि अहिंसा इनका मुख्य सिद्धांत था, और इन्होंने जो पांच आर्य व्रत दिए थे वही है कि न चोरी करेंगे, ईमानदारी से रहेंगे, ब्रह्मचर्य इन्होंने अंत में जोर दिया था। वही तरह से बहुत सारी शिक्षाएं थी। और अब हो गया। अब इसके बाद में हम लोग क्या पढ़ेंगे, तो इसके बाद में हम लोग आठवें अध्याय में आएंगे। तो आठवें में क्या देखेंगे हम लोग, मुख्यतः अशोक से ही संबंधित जितने भी घटनाएं हैं उनका अध्ययन करेंगे। तो अगले वीडियो में मिलते हैं, तब तक धन्यवाद। और आशा करते हैं कि हमारा चैनल अच्छा लगे तो ज़रूर लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।